गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं तृप्ति दुबे, tripti tutorials में आप सबका स्वागत करती हूँ। सबसे पहले तो सभी बच्चों को बहुत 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 सारा thank you, क्योंकि आप सभी के सपोर्ट की वजह से ये हो पाया है कि हमने वन के मतलब एक हज़ार सब्सक्राइबर मेरे पूरे हो चुके हैं। अब बिल्कुल आज रात से ही अपन लाइव क्लास लेंगे, है ना। चलिए आज फिलहाल वैदिक काल के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उन सबको हम कवर करेंगे। इस वीडियो को देखने के बाद बच्चे इस चैप्टर से तो एक भी प्रश्न आपका नहीं छूटने वाला है, इसलिए वीडियो में लास्ट तक बने रहें। चलिए देखते हैं, सबसे पहला प्रश्न है हमारा, ऋग वैदिक काल में निष्क किस अंग का आभूषण था? निष्क एक आभूषण का नाम था जो कि ऋग वैदिक काल में गले में पहना जाता था। तो ध्यान रखना है आपको, निष्क कहाँ पहना जाता है? तो निष्क गले में पहना जाता है। प्रश्न दूसरा, ऋग वैदिक काल में जनता निम्न में से मुख्यतः किसमें विश्वास करती थी? तो ऋग वैदिक काल में जो जनता है वो बलि और कर्मकांड पर विश्वास करती थी। उत्तर वैदिक काल पर पहुंचते पहुंचते बलि और कर्मकांड बहुत अधिक मात्रा में बढ़ चुका था, लेकिन शुरुआत इसकी पूर्व वैदिक काल में हुई थी और पूर्व वैदिक काल को ही ऋग वेद के नाम से जाना जाता था या ऋग वैदिक काल के नाम से जाना जाता था। ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, गायत्री मंत्र के नाम से प्रसिद्ध मंत्र सर्वप्रथम किस ग्रंथ में मिलता है? गायत्री मंत्र के नाम से प्रसिद्ध जो मंत्र है वो जो है आपके ऋग वेद में मिलता है। किसमें मिला? ऋग वेद में मिला था और ये सूर्य अर्थात सविता को समर्पित है। ठीक है, यह पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बात करते हैं, ऋग्वेद संहिता का नौवां मंडल पूर्णतः किसको समर्पित है? ऋग्वेद में टोटल दस मंडल हुए थे बच्चे, जिसमें का जो नौवां मंडल है वो सोम और इसमें पेय नामाकृत देवता को समर्पित है। मतलब सोम देवता को नौवां मंडल जो है पूरी पूरी तरीके से समर्पित किया गया है। इससे पहले वाले क्वेश्चन में मैंने आपको सविता के बारे में बताया था, गायत्री मंत्र के बारे में बताया था, तो उस गायत्री मंत्र में का जो उल्लेख है वो तीसरे मंडल में किया गया है। यह प्रश्न भी बन सकता है, तो आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट है, ऋग्वेद की मूल लिपि क्या थी? ऋग्वेद ऋग्वेद जिस टाइम पर चल रहा था पूर्व वैदिक काल, उस टाइम पर कौन सी लिपि का प्रयोग करते थे? तो इस टाइम पर ये लोग ब्राह्मी लिपि का प्रयोग करते थे। कौन सी लिपि का प्रयोग किया जाता था? ब्राह्मी, याद रहेगा। चलिए आगे बात करेंगे, किस वैदिक ग्रंथ में वर्ण शब्द का सर्वप्रथम वर्णन मिलता है? तो ऋग्वेद में ही मिलता है, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया कि ऋग्वेद में टोटल दस मंडल का वर्णन है और उस दसवें मंडल में ही आपके वर्ण शब्द का प्रयोग किया गया है। क्लियर? चलिए आगे बात करेंगे, निम्नलिखित चार वेदों में से किस एक में जादुई माया और वशीकरण का वर्णन है? पूछा गया एग्जाम में, ध्यान रखना है इस प्रश्न को। जादुई माया, वशीकरण, जादू टोना टोटका, ये सारे शब्द का जो प्रयोग है वो अथर्व वेद में देखने को मिलते हैं। यजुर और अथर्व में बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, आपको याद रखना है अथर्व वेद क्या रहेगा, अथर्व वेद। चलिए आगे बात करेंगे, किस ऋषि के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने दक्षिण भारत का आर्यकरण किया और उन्हें आर्य बनाया था? तो ऋषि अगस्त। देखो ये रहने वाले काशी के थे, लेकिन देवताओं ने इनको दक्षिण की तरफ भेजा था ताकि वहां भी जाएं और वहां पर जाकर के भी उस समाज का सामंजस्य स्थापित करें। तो ऋषि अगस्त याद रहेगा आपको। तो कौन से ऋषि के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने दक्षिण भारत का आर्यकरण किया? तो वे थे आपके अगस्त। अ से आर्यकरण और अ से अगस्त, ऐसे भी आप याद रख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट है, मूर्ति पूजा का आरंभ कब से माना जाता है? तो मूर्ति पूजा का आरंभ पूर्व आर्य के टाइम से माना जाता है, मतलब पूर्व आर्य बोल दो या फिर पूर्व वैदिक काल बोल दो। तो मूर्ति पूजा का आरंभ कब से माना जाता है? तो मूर्ति, मूर्ति पूजा का जो आरंभ है वो पूर्व वैदिक काल से माना जाता है या पूर्व आर्य से माना जाता है।
तुम्हारा अधिकार कर्म पर है, फल पर नहीं। यह निम्न में से किस ग्रंथ में कहा गया है? तो ये तो बहुत ही आसान है, सबको पता होगा। गीता में श्री कृष्ण जी ने यह उपदेश दिया था कि आप सिर्फ कम कर्म करें, फल की चिंता ना करें। आगे बात करेंगे, भारत में आस्तिक और नास्तिक संप्रदाय में कौन सा विभेदक लक्षण है? मतलब आस्तिक और नास्तिक के बीच में ऐसा कौन सा लक्षण है जो भेद पैदा करता है? तो ईश्वरीय सत्ता में आस्था, पुनर्जन्म के सिद्धांत में आस्था, वेदों की प्रामाणिकता में आस्था, स्वर्ग तथा नर्क की सत्ता में विश्वास। तो भारत में आस्तिक और नास्तिक संप्रदाय में कौन सा विभेदक लक्षण है? तो दोनों ही संप्रदाय वेदों की प्रामाणिकता में आस्था रखते हैं। ठीक है, आस्तिक हो चाहे नास्तिक हो, दोनों को इस बात में विश्वास है कि वेदों की प्रामाणिकता में आस्था है। ठीक है, चलिए आगे बात करेंगे। न्याय दर्शन के संस्थापक कौन है? तो गौतम मुनि थे। आगे बात करेंगे, नचिकेता आख्यान का उल्लेख मिलता है, आया हुआ है प्रश्न में, नचिकेता के बारे में वर्णन कहाँ किया गया या फिर यम और नचिकेता के संवाद का वर्णन कहाँ पर मिलता है? तो ये आ जाएगा बच्चे आपके कठोपनिषद में मिलता है। गोत्र शब्द का प्रयोग सबसे पहले कहाँ हुआ था? तो गोत्र शब्द का प्रयोग अथर्ववेद में हुआ था। देखो गोत्र हो गया, टोनी हो गया, टोटका हो गया, जादू हो गया, है ना, ये ऐसे सारे के सारे जो शब्द है ना वो आपको अथर्ववेद में ही देखने को मिलेंगे। ऋग्वेद में निम्नांकित किन नदियों के उल्लेख अफगानिस्तान के आर्यों के संबंध का सूचक है? देखो ऋग्वेद में बहुत सारी नदियों का उल्लेख मिलता है, लेकिन अफगानिस्तान के आर्य का सूचना देने वाली कौन सी नदी है? तो ये है आपकी कुभा या क्रमु नदी। इस प्रश्न को आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि अफगानिस्तान में बहने वाली नदियों का नाम बताइए जो कि ऋग्वैदिक काल में बहुत ज्यादा प्रसिद्ध थी। तो कुभा, ठीक है, और हो गया आपका क्रमु, कुभा क्रमु, कुभा क्रमु। आगे बात करेंगे, सर्वप्रथम स्तूप शब्द कहाँ मिलता है? तो सबसे पहले स्तूप शब्द भी आपके ऋग्वेद में ही मिला था, याद रखना है, ऋग्वेद में ही सबसे पहले स्तूप शब्द का प्रयोग किया गया था। कहाँ किया गया था? ऋग्वेद में ही किया गया था। सर्वप्रथम स्तूप शब्द कहाँ मिलता है? ऋग्वेद में मिलता है। निम्नलिखित में से कौन सी प्रथा चतुष्टय वेदोत्तर काल में प्रचलित हुई थी? ऐसी कौन सी प्रथा है जो कि चतुष्टय वेदोत्तर काल में प्रचलित हुई थी? तो देखो जो ऋग्वेद है आपका, है ना, या वेदों का काल हम कह सकते हैं, यहाँ पर चार प्रकार की प्रथाएं जो है प्रचलित हुई थी, ब्रह्मचर्य, गृहस्थाश्रम, वानप्रस्थ और संन्यास। याद रहेगा आपको। तो ब्रह्मचर्य हो गया, गृहस्थाश्रम हो गया, वानप्रस्थ हो गया और संन्यास हो गया। ये आपको याद रखना है, कंफ्यूज करने वाला प्रश्न है ये। नेक्स्ट है, भारतीय संस्कृति के अंतर्गत रीत का अर्थ क्या होता है? रीत, रीत मतलब ऋतु, और ऋतु मतलब एक प्राकृतिक नियम। ऋतु में परिवर्तन कैसे होगा, यह कौन डिसाइड करता है? प्रकृति डिसाइड करती है, प्राकृतिक नियम के अंतर्गत होता है, मनुष्य नहीं डिसाइड करता है इसको कि अभी ठंड है तो कल ही गर्मी आ जाएगा, या ठंड चल रहा है तो बारिश होगा कि नहीं होगा, ये प्रकृति डिसाइड करती है ना। इसलिए जो भारतीय संस्कृति के अंतर्गत रीत होता है, इसका अर्थ होता है प्राकृतिक नियम, यही रीत है, ऐसा कहते हैं ना अपन, तो ये एक प्राकृतिक नियम है। निम्नलिखित वैदिक देवताओं में से किसे उनका पुरोहित माना जाता है? ऐसे कौन से वैदिक देवता हैं जिनमें उनका पुरोहित माना जाता है? तो बृहस्पति, बृहस्पति जो देवता है उन्हीं को पुरोहित के रूप में यहाँ पर व्यक्त किया गया है। तो याद रहेगा, वैदिक देवताओं में से किसे उनका पुरोहित माना जाता है? तो जो बृहस्पति देवता हैं उन्हीं को पुरोहित के रूप में सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट है, गलती से भी द्यौस मत कर देना, क्योंकि ये थोड़ा सा यूनिक सा प्रश्न है ना, तो याद रखेंगे पुरोहित के रूप में बृहस्पति को ही माना जाता है। ऋग वैदिक काल में निष्क शब्द का प्रयोग एक आभूषण के लिए होता था, किंतु परवर्ती काल में उसका प्रयोग किस अर्थ में हुआ है? ऋग वैदिक काल में मैंने शुरू में ही बताया था निष्क एक आभूषण था जिसको गले में धारण किया जाता था, लेकिन यही जो निष्क शब्द है इसका प्रयोग कौन से काल में, परवर्ती काल में किस रूप में हुआ था? तो एक सिक्का के रूप में हुआ था। निष्क क्या था? तो एक सिक्का होता था। पढ़ेंगे इसके बारे में भी हम अगर आगे जब हम पढ़ेंगे तो कॉन्सेप्ट वाइज जब मैं चीज़ों को पढ़ाऊँगी तो आपको क्लियर किया जाएगा कि कौन से सिक्के को निष्क कहा जाता था, कौन से सिक्के को रजत कहा जाता था, इन सभी बातों पर हमारी चर्चा होगी। फिलहाल याद रखेंगे कि ऋग वैदिक काल में निष्क एक आभूषण हुआ करता था, लेकिन जब आगे बढ़े परवर्ती काल में हम पहुंचे, उत्तर वैदिक काल में हम पहुंचे, तो यही निष्क शब्द का प्रयोग एक सिक्के के रूप में भी होने लगा। प्राचीन भारत में निशाका से जाने जाते थे। प्राचीन भारत में निशाका से <coughs> सॉरी निशाका से कौन जाना जाता था? तो स्वर्ण आभूषण को निशाका कहा जाता था। निष्क की बात अभी हुई थी ना, वही निशाका। तो प्राचीन भारत में निशाका शब्द का प्रयोग किसके लिए किया जाता था? तो सोने के आभूषण के लिए किया जाता था। याद रहेगा, प्राचीन भारत में निशाका से जाने जाते थे। देखो प्रश्न ही ऐसे पूछ देगा ना कि आप टोटली कंफ्यूज हो जाएंगे, है ना। प्रश्न देखो ऐसा कोई तुक्का मार सकता है क्या निशाका स्वर्ण का आभूषण होगा? कोई भी गाय को बोल देगा। याद रखना है, स्वर्ण आभूषण को ही निशाका कहा जाता था। प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध किस नदी के तट पर हुआ था? तो यह हुआ था परुष्णी नदी के तट पर बच्चे, और इस युद्ध को ही दस राज युद्ध के नाम से जाना जाता है। तो दस राजाओं का युद्ध कौन सी नदी के तट पर हुआ था? परुष्णी नदी के तट पर। कौन सी नदी के तट पर? परुष्णी नदी के तट पर। नेक्स्ट है, निम्न में से किस नदी को ऋग्वेद में मतेतमा, देवीतमा और नदीतमा से संबोधित किया गया? आया हुआ प्रश्न है। तो मतेतमा, देवीतमा और नदीतमा, ये जितने भी आ, नाम है इसका प्रयोग सरस्वती नदी के लिए किया गया था, सरस्वती माता के सम्मान में। तो ध्यान रहेगा, मतेतमा, देवीतमा, नदीतमा, ये सारे शब्द का प्रयोग सरस्वती माता के लिए किया गया था ऋग्वैदिक काल में। उस जनजाति का नाम बताइए जो ऋग्वैदिक आर्यों के पंचजन से संबंधित नहीं है। वह कौन सी जनजाति है जो कि ऋग्वैदिक आर्य के पंचजन से संबंधित नहीं है? आप सभी को मैं बता दूं कि वैदिक काल का जो निर्माण है वो आर्यों के द्वारा किया जाता है, ऐसा माना जाता है। अभी आर्य कौन थे? ये आर्य जो है मध्य एशिया से आए हुए थे, है ना। आने के बाद यहाँ पर ये पांच कबीलों में बढ़ चुके थे। जन का जो प्रयोग हुआ यहाँ पर पंचजन, जन का मतलब होता है कबीले। पांच कबीलों में अलग अलग बढ़ गए थे। तो उसी की बात हो रही है कि उन पांच कबीलों में से ऐसा कौन सा एक कबीला है जो कि पंचजन में से संबंधित ही नहीं है। तो यदु ये इनके अंतर्गत आता था, पुरु भी था, तुर्वस भी था। किकिट, किकट शब्द का प्रयोग एक्स्ट्रा जोड़ दिया गया है, मतलब उनके पंचजन में या पाँच कबीलों में किकट नाम का कोई भी कबीला नहीं था। तो याद रहेगा किकट, यदु था, पुरु था, तुर्वस भी था, पर किकट नहीं था। वैदिक युग में प्रचलित लोकप्रिय शासन प्रणाली थी, किसकी थी? तो वंश परंपरागत राजतंत्र। वैदिक युग की बात हो रही, वैदिक काल की बात हो रही, तो इस टाइम पर जो शासन प्रणाली चल रहा था वो कैसे चल रहा था? तो निरंकुश शासन प्रणाली चल रही थी, प्रजातांत्रिक चल रही थी, गणतंत्र या फिर वंश परंपरागत राजतंत्र चल रहा था। बिल्कुल वंश परंपरागत राजतंत्र ही चल रहा था। कब चल रहा था? तो ये चल रहा था आपके वैदिक युग में। ठीक है, आगे बात करेंगे। निम्नलिखित में से पूर्व वैदिक आर्यों का सर्वाधिक लोकप्रिय देवता कौन था? तो आर्यों की बात हो रही है बच्चे, तो ध्यान रखना है जिस टाइम पर आर्य यहाँ पहुँच चुके थे उस टाइम पर प्रजापति इंद्र जो है, है ना, इनको सबसे ज्यादा वैल्यू दिया जा रहा था। इंद्र को ही सबसे सर्वज्ञ देवता माना जाता था। ठीक है, और इन्हीं के लिए एक शब्द का प्रयोग भी किया गया है। कौन से शब्द का प्रयोग किया गया है उसको आप मेरे को बताएंगे। चलिए मैं ही बता देती हूँ। इंद्र के लिए पुरंदर शब्द का भी प्रयोग यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। कब मिलता है? तो पूर्व वैदिक काल में मिलता है। तो ध्यान रहेंगे, पूर्व वैदिक काल में सर्वाधिक लोकप्रिय देवता कौन थे? तो पूर्व वैदिक काल की जब बात हो तब इंद्र का नाम आपको याद रखना है। श्रीमद् भगवद गीता मौलिक रूप में किस भाषा में लिखी गई है? आया हुआ प्रश्न में तो श्रीमद् भागवत गीता है वो मौलिक रूप में संस्कृत भाषा में लिखी गई है। महाभारत मूलतः किस रूप में जानी जाती है? तो महाभारत मूलतः जय संहिता के रूप में जानी जाती है। देखो ऐसे यूनिक यूनिक प्रश्न पूछ देंगे ना कि दिमाग खराब हो जाएगा, इसलिए आपको याद रखना है महाभारत मूलतः किस रूप में जानी जाती है। तो वृहद कथा नहीं लेंगे, ब्राह्मण नहीं, वृहद संहिता नहीं, जय संहिता, महाभारत जय संहिता के रूप में जानी जाती है, जय संहिता के रूप में जानी जाती है। चलिए आगे बात करते हैं। आर्य शब्द इंगित करता है, किसको करता है? श्रेष्ठ वंश को करता है। आर्य नाम का जो प्रयोग है ना वो श्रेष्ठ के लिए ही किया जाता है। ठीक है, तो श्रेष्ठ वंश को संबंधित करता है। हिंदू पौराणिक कथाओं के अनुसार समुद्र मंथन हेतु किस सर्प ने रस्सी के रूप में स्वयं को प्रस्तुत किया था? वो सर्प था आपका वासुकी नाग। ठीक है, उस नाग को क्या कहा जाता है? वासुकी नाग। याद रखेंगे, जो समुद्र मंथन हुआ था तो एक रस्सी को देखेंगे आप, एक साइड पर राक्षस लोग खींच रहे हैं, एक साइड पर देवता खींच रहे हैं। एक्चुअल में वो रस्सी नहीं थी, वह रस्सी का काम कर रहा था एक सांप, और उस सांप का क्या नाम था? उसको कहा जाता है वासुकी नाग। आपको याद रखना है। किस काल में अछूत की अवधारणा स्पष्ट रूप से उद्धृत हुई थी? अछूतों की जो अवधारणा है कौन से रूप में उद्धृत हुई थी? तो धर्मशास्त्र के समय पर, जिस टाइम पर धर्मशास्त्र बहुत अधिक मात्रा में चला जाता था, माना जाता था, उसी टाइम पर ये छूत अछूत की भावनाएं भी समाज में हमारी व्याप्त थी। तो याद रखना है धर्मशास्त्र के समय पर। नेक्स्ट है, भारतीय प्रतीक पर उत्कीर्ण सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? तो सत्यमेव जयते आया हुआ है प्रश्न में बच्चे, इसको स्टार मार्क लगा लेंगे। यह जो सत्यमेव जयते है ये मुंडकोपनिषद से लिया गया है। कहाँ से लिया गया है? मुंडकोपनिषद से लिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, तमसो मा ज्योतिर्गमय कथन है मूलतः कहाँ? तो तमसो मा ज्योतिर्गमय यह जो शब्द का प्रयोग है यह उपनिषदों का एक मूल रूप है। याद रखना है आपको, तमसो मा ज्योतिर्गमय सीधा सीधा प्रश्न बन जाता है कि तमसो मा ज्योतिर्गमय यह कहाँ से लिया गया है? तो यह लिया गया है आपके उपनिषद से। कहाँ लिया गया है? उपनिषद से लिया गया है। तमसो मा ज्योतिर्गमय कहाँ से लिया गया? उपनिषद से लिया गया है। और वहीं अगर यह वाला प्रश्न पूछे कि सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है, तो ये आपके मुंडकोपनिषद से लिया गया है। और यहीं पर एक और प्रश्न बचता है, कि यम और नचिकेता का जो संवाद है वो कहाँ पर बोला गया है या फिर कहाँ से लिया गया है, तब आ जाएगा कठोपनिषद से। तो ध्यान रखना है, तमसो मा ज्योतिर्गमय उपनिषद से लिया गया है। सत्यकाम जबाल की कथा जो अनव्याही माँ होने के लांछन को चुनौती देती है, किसकी कथा है? यह सत्यकाम जबाल की कथा है। किससे उल्लेखित है? तो यह छांदोग्य उपनिषद से उल्लेखित है, छांदोग्य उपनिषद से संबंधित है, याद रखना है आपको। तो सत्यकाम जबाल की जो कथा है यह कैसी कथा है? तो इसमें अनव्याही माँ होने के लांछन को चुनौती देती है। यह किसमें उल्लेखित है? तो छांदोग्य उपनिषद में उल्लेखित है, छांदोग्य उपनिषद में उल्लेखित है। निम्नलिखित में से किसने आर्यों के आदि देश के बारे में लिखा था? तो ये लिखने वाले थे आपके बाल गंगाधर तिलक जी। आप इमेजिन भी नहीं कर सकते कि ये हो सकते थे, तो आपको याद रखना है आर्यों के देश के बारे में किसने लिखा है? तो बाल गंगाधर तिलक ने लिखा है। आर्यों के देश के बारे में किसने लिखा है? तो बाल गंगाधर तिलक ने लिखा है। जिस ग्रंथ में पुरुष मेध का उल्लेख हुआ है वह कौन सा है? पुरुष मेध, यह शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ में उल्लेखित है। पुरुष मेध मतलब पुरुष श्रेष्ठ है, इस बात का उल्लेख किसमें हुआ है? तो यह शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ में हुआ है, जिसमें कन्याओं को अछूत के रूप में बताया गया है। ठीक है, तो आपको याद रखना है पुरुष मेध का उल्लेख किसमें हुआ है? तो शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ में, एक ब्राह्मण ग्रंथ है ये, शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ में किया गया है। उत्तर वैदिक काल में निम्नलिखित में से किन को आर्य संस्कृति का घूर समझा जाता था? घूर, तो आर्य संस्कृति का घूर किसे कहते थे उत्तर वैदिक काल में? तो अंग और मगध को कहते थे। किसको कहा जाता था? अंग और मगध को कहा जाता था। किसको कहा जाता था? अंग और मगध को। क्या बात कर रहे हैं हम? उत्तर वैदिक काल में निम्नलिखित में से किनको आर्य संस्कृति का घूर समझा जाता था? तो आर्य संस्कृति का घूर जो है अंग और मगध को समझा जाता था। गोत्र शब्द का प्रयोग सबसे पहले कहाँ हुआ है? तो ऋग्वेद में ही हुआ था, दसवें मंडल पर हुआ था, बता चुकी हूँ मैं। आगे बात करेंगे पूर्व वैदिक आर्यों का धर्म मुख्यतः कैसा था, मतलब ये जो आर्य आए हुए थे पूर्व वैदिक काल में, इनका धर्म क्या था? तो ये जो पूर्व वैदिक काल में आर्य थे वो प्रकृति की पूजा करते थे और यज्ञ करते थे। यही सब तो हमको देखने के लिए मिलता है पूर्व वैदिक काल में। यज्ञ कर्मकांड ये शुरू हो चुका था, जिसका अंतिम रूप जो है उत्तर वैदिक काल में जाकर के मिलता है हमको। तो इनका मुख्य धर्म क्या था? तो यज्ञ करते थे और प्रकृति की पूजा करते थे। वैदिक कर्मकांड में होता का क्या संबंध है? होता या होत्री ये कौन होता था? तो वैदिक कर्मकांड में होता का संबंध है ऋग्वेद से। किससे संबंध है? ऋग्वेद से संबंध है। तो वैदिक कर्मकांड में होता या होत्री, देखो हर एक वेद में एक पुजारी होता था और उसी पुजारी को अलग अलग वेद में अलग अलग नाम से जाना जाता था। वैसे ही ऋग्वेद में पूजा करने वाला जो पुजारी होता था उसको होत्री कहते थे या फिर उसी के लिए होता शब्द का प्रयोग किया गया था। अवेस्ता और ऋग्वेद में समानता है। अवेस्ता किस क्षेत्र से संबंधित है? अब ऋग्वेद तो अपने को पता है, अवेस्ता क्या है, अवेस्ता कहाँ से संबंधित है? तो जो अवेस्ता है वो ईरान से संबंधित है। ऋग्वेद कहाँ से संबंधित है? भारत से संबंधित है। वहीं अवेस्ता किससे संबंधित है? तो ईरान से संबंधित है, याद रहेगा आपको। तो अवेस्ता और ऋग्वेद में समानता है। अवेस्ता किस क्षेत्र से संबंधित है? तो यह ईरान से संबंधित है। कहाँ से संबंधित है? ईरान से संबंधित है। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, ऋग्वेद में कई परिच्छेदों में प्रयुक्त अघन्य शब्द संदर्भित है। अघन्य क्या होता है? तो अघन्य, अघन्य गाय के लिए प्रयोग होता है। देखो अघन्य का अर्थ होता है मारने योग्य ना हो, तो गाय को देवतुल्य पूजा जाता था, देवता मानकर उस टाइम पर पूजा जाता था, इसीलिए गाय के लिए अघन्य शब्द का प्रयोग किया गया है। क्लासिकी संस्कृति में आर्य शब्द का अर्थ क्या है? आर्य, आर्य एक उत्तम व्यक्ति, एक श्रेष्ठ व्यक्ति के लिए आर्य शब्द का प्रयोग किया जाता है।
सबसे पुराना वेद कौन सा है? ऋग्वेद है, सबसे पहला वेद है क्योंकि। त्रयी नाम क्या है? तो तीन वेदों को ही त्रयी कहा जाता था। याद रखना है आपको, कंफ्यूज नहीं होंगे। त्रयी, त्रयी शब्द किसके लिए प्रयोग किया जाता था? तो तीन वेद को ही त्रयी कहा जाता था, तीन वेद को ही त्रयी कहा जाता था, याद रखना है। फिर किस वैदिक ग्रंथ में वर्ण शब्द का सर्वप्रथम मिलता है? तो ऋग्वेद है ना, ऋग्वेद के दसवें मंडल में। फिर से वही प्रश्न है, निम्नलिखित चार वेदों में किस एक में जादुई मोहमाया, तानू टोटका, टोनी, ये सारी चीजें बता चुकी हूँ। अथर्ववेद। ऋग्वेद है, क्या है ऋग्वेद में क्या किया जाता है? तो ऋग्वेद में स्त्रोतों का संकलन किया जाता है। स्त्रोत सुक्तियाँ हो गया, स्त्रोत हो गया, सुभाषितानी हो गया, मंत्र हो गया, इन्हीं सब का संकलन जो है आपके ऋग्वेद में किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा ब्राह्मण ग्रंथ ऋग्वेद से संबंधित है? कौन सा ब्राह्मण ग्रंथ ऐसा है जो कि ऋग्वेद से संबंधित है? तो वो है आपका ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ, याद रखना है। ठीक है, पुरुष वेद से संबंधित कौन सा पूछेगा तो शतपथ ब्राह्मण याद रखेंगे, लेकिन ऋग्वेद से संबंधित है पूछेगा तो ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ याद रखना है। ऐतरेय, ऐतरेय ऋग्वेद से संबंधित है, ऐतरेय। आगे बात करेंगे गोपथ ब्राह्मण किससे संबंधित है? तो गोपथ ब्राह्मण यह अथर्ववेद से संबंधित है, याद रखना पड़ेगा, कंफ्यूजिंग है थोड़ी सी लेकिन करना पड़ेगा, है ना। तो गोपथ ब्राह्मण संबंधित है, किससे संबंधित है? अथर्ववेद से संबंधित है। किससे संबंधित है? अथर्ववेद से संबंधित है। गोपथ ब्राह्मण किससे संबंधित है? अथर्ववेद से संबंधित है। यज्ञ संबंधी विधि विधानों का पता चलता है, किससे पता चलता है? तो ये यज्ञ व्यज्ञ भी सब आपको यजुर्वेद में ही पता चलते हैं। तो यजुर्वेद में ही यज्ञ की बहुलता अपने को देखने के लिए मिलती है, याद भी रख सकते हो ट्रिक से, य से यज्ञ और य से यजुर्वेद। निम्नलिखित में से किसका संकलन ऋग्वेद पर आधारित है? साम वेद का संकलन ऋग्वेद पर आधारित है। क्यों? क्योंकि ऋग्वेद में जितने भी मंत्र उच्चारण थे, उन मंत्र उच्चारण में ऐसे मंत्र जो कि आप संगीत के रूप में गा सकते थे, उन्हीं मंत्रों को साम वेद में क्या किया गया? संकलित किया गया। इसलिए याद रखना है कि किसका संकलन ऋग्वेद पर आधारित है, तो सामवेद का जो संकलन है वो ऋग्वेद पर आधारित है। भारत के किस स्थान की खुदाई से लौह धातु के प्रचलन के प्राचीनतम प्रमाण मिले हैं? कौन सा ऐसा जगह है जहां पर जब हम खुदाई किए तो लौह धातु का प्रमाण मिला था? तो वो है आपका अंतरजी खेड़ा, याद रखेंगे अतरंजी खेड़ा। क्या नाम है? अतरंजी खेड़ा। उपनिषद पुस्तकें क्या है? तो उपनिषद जो पुस्तकें हैं वो दर्शन पर आधारित है। जब आप पीएससी का पेपर देंगे तो उसमें आपको पता चलेगा, मेंस जब आप जाते हैं तो वहाँ पर आपको दर्शन शास्त्र जैसे शब्द भी पढ़ने पड़ते हैं। तो वहाँ दर्शन शास्त्र में एक्चुअली में होता क्या है? तो दर्शन शास्त्र में आपको मेनली उपनिषद पर ही चर्चा होती है, ठीक है। कौन कौन सा दर्शन होता है, कौन सा चारवाक दर्शन है, कौन से आए, किसने क्या दिया, यही सब बातों पर चर्चा होती है, ठीक है। जैसे न्याय का सिद्धांत किसने दिया तो गौतम मुनि ने दिया, ऐसे। क्लियर? तो याद रखना है उपनिषद पुस्तकें क्या है, तो उपनिषद जो है दर्शन पर आधारित पुस्तक है। निम्नलिखित में से किस एक वैदिक साहित्य में मोक्ष की चर्चा मिलती है? मोक्ष, मोक्ष जैसे शब्द का प्रयोग भी आपके उपनिषद में ही किया गया है। मोक्ष की चर्चा कहाँ मिलती है? तो उपनिषद में ही मिलती है। अध्यात्म ज्ञान के विषय में नचिकेत और यम का संवाद बता चुकी हूँ इसको मैं ऑलरेडी, कठोपनिषद में किया गया है। उपनिषद काल के राजा अश्वपति शासक थे, कहाँ के शासक थे? तो उपनिषद काल के जो राजा अश्वपति हैं ये कैकेयी के शासक थे, याद रहेगा। उपनिषद काल के जो एक राजा थे जिनका नाम था अश्वपति, ये कहाँ के राजा थे? तो ये कैकेयी के राजा थे। कहाँ के राजा थे? कैकेयी के राजा थे। निम्नलिखित में से वैदिक साहित्य का सही क्रम कौन सा है? आया हुआ एग्जाम में बच्चे, इस प्रश्न को भी आप याद रखेंगे। तो वैदिक साहित्य का जो सही क्रम है, सबसे पहले वैदिक संहिता होती है, फिर ब्राह्मण, फिर आरण्यक और उसके बाद उपनिषद होता है, ठीक है। तो सबसे पहले वैदिक संहिता आएगा। वैदिक संहिता को पढ़ेगा कौन? ब्राह्मण पढ़ेगा। ब्राह्मण पढ़ने के लिए कहाँ जाएगा? अरण्य में जाएगा, वन में जाएगा और वन में जाकर क्या करेगा? उपनिषद पढ़ेगा। ऐसे आप याद रख सकते हैं ट्रिक बना के। तो सबसे पहले वैदिक संहिता, वैदिक संहिता को पढ़ेगा कौन? ब्राह्मण पढ़ेगा। ब्राह्मण वैदिक संहिता को पढ़ने के लिए कहाँ जाएगा? वन में जाएगा, अरण्य में जाएगा। अरण्य में जाके क्या करेगा? तो उपनिषद पढ़ेगा, ठीक। चलिए आगे बात करेंगे। आरंभ वैदिक साहित्य में सर्वाधिक वर्णित नदी कौन सी है? तो जब वैदिक साहित्य का शुरू हुआ था उसमें सबसे ज़्यादा कौन सी नदी का वर्णन देखने के लिए मिलता है? तो सिंधु नदी का वर्णन अपने को देखने के लिए मिलता है। इसमें थोड़ा सा कन्फ्यूजन है क्योंकि कुछ सोर्सेस में सिंधु कहा गया, कुछ सोर्सेस में सरस्वती कहा गया है, तो याद रखेंगे। लेकिन सीजीपीएससी ने सिंधु का आंसर लिया है, इसलिए यहाँ पर आपको सिंधु को ज़्यादा वैल्यू देना है, ठीक है। चलिए आगे बात करेंगे। वैदिक नदी अस्कनी की पहचान निम्नांकित नदियों में से किसके साथ की जाती है? अस्कनी, देखो बहुत सारी नदियां हैं जिनका अलग अलग टाइम पर अलग अलग नाम रहा, प्राचीन नाम रहा। तो जो अस्कनी है वो चेनाब नदी को कहा जाता है। अश्किनी कौन सी नदी को कहा जाता है? तो चेनाब नदी का एक नाम था अस्कनी। चेनाब नदी का ही क्या नाम था? अश्कनी था। जैसे व्यास नदी को विपाशा कहा जाता था पहले, वैसे ही चेनाब नदी को अश्किनी कहा जाता था, याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हड़प्पा का उत्खनन करने वाला प्रथम पुरातत्वविद जो इसके महत्व को नहीं समझ पाया, उत्खनन करने वाला वह पुरातत्वविद कौन था जो इसका वैल्यू ही नहीं समझ पाया? ये थे आपके अलेक्जेंडर कनिंघम, ठीक है, याद रखेंगे। सत्यमेव जयते शब्द कहाँ से लिया गया भाई? बता चुकी अभी। तो सत्यमेव जयते यह जो शब्द है ये मुंडकोपनिषद से लिया गया है। सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया? मुंडकोपनिषद से लिया गया। वहीं तमसो मा ज्योतिर्गमय उपनिषद से लिया गया है। फिर है किस वेद में सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्रियां कहा गया है? तो ये अथर्ववेद में कहा गया है, याद रखेंगे। अथर्ववेद में ही सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्रियां कहा गया है। आयुर्वेद अर्थात जीवन का विज्ञान का उल्लेख सर्वप्रथम कहाँ मिलता है? आयुर्वेद का अर्थ क्या होता है यही पूछ लेगा प्रश्न में, तो आपको याद रखना है। आयुर्वेद का अर्थ होता है जीवन का विज्ञान। आयुर्वेद जीवन का विज्ञान, इसका उल्लेख सबसे पहले कहाँ मिलता है? तो आयुर्वेद का अर्थ जो है अथर्ववेद में ही मिलता है। आयुर्वेद का सबसे पहला उल्लेख कहाँ मिलता है? अथर्ववेद में ही मिलता है। ऋग्वेद धर्म था, बहुदेववादी था। ऋग्वैदिक काल में कैसे कौन से देवता को मानते थे? बहुत सारे देवता को मानते थे, है ना। प्रकृति की पूजा करते थे, प्रकृति में जो दिख गया, पेड़ पौधे दिख गए उसी की पूजा कर लिए, नदी की पूजा कर लिए, क्यों? क्योंकि वरुण देव का स्वरूप है, इंद्र की पूजा कर लिए, और कुछ नहीं मिला तो मिट्टी की पूजा कर लिए। इसीलिए ऋग वैदिक काल में जो धर्म है वो बहुदेववादी था। सर्वाधिक ऋग वैदिक सूक्त समर्पित है किसको? मतलब ऋग वैदिक काल में बहुत सारी सूक्तियां लिखी गई, सुभाषितानि लिखी गई, तो उसमें जो सर्वाधिक सूक्तियां हैं वो किसको समर्पित है? तो इंद्र जी को समर्पित है। लगभग 250 सूक्तियां इनके ऊपर में लिखा गया था। तो याद रखेंगे सर्वाधिक जो सूक्तियां हैं वो इंद्रदेव को समर्पित है। बोगाज कोई महत्वपूर्ण है क्यों? इसको बोगज कोई भी कहा जाता है, बोगाज कोई भी कहा जाता है। महत्वपूर्ण है, क्यों महत्वपूर्ण है भाई? क्योंकि यहाँ से प्राप्त जो अभिलेख हैं उनमें वैदिक देवी देवताओं का नाम प्राप्त होता है, इसलिए बोगाज कोई आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो बोगाज कोई क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि यहाँ से देवी देवताओं के नाम उल्लेखित होते हैं। निम्नलिखित अभिलेख में कौन सा ईरान से भारत में आर्यों के आने की सूचना देता है? मतलब कौन सा ऐसा अभिलेख है जो यह बताता है कि जो आर्य हैं वो ईरान से आए हुए थे या ईरान से भारत आए थे? तो बोगाज कोई का ही अभिलेख है जो कि यह बताता है कि ईरान से आर्य जो है भारत में आने की सूचना देता है। तो ये देखो बोगाजकुई इंपॉर्टेंट है क्योंकि देवी देवता का नाम भी यहाँ से मिला, और दूसरा आर्य जो है ईरान से भारत आए, इस बात का उल्लेख भी आपको बोगाजकुई अभिलेख से ही मिलता है। सबसे पुरानी स्मृति कौन सी? मनुस्मृति। आया हुआ एग्जाम है और बहुत ही आसान है, याद रखना है आपको मनुस्मृति। सबसे पुरानी भारतीय दवा आयुर्वेद का उद्गम कौन सा है? सबसे पुरानी भारतीय दवा है आयुर्वेद। इसका उद्गम कहाँ से हुआ? तो अथर्ववेद में। अ से आयुर्वेद, अ से आयुर्वेद और अ से अथर्ववेद, याद रखना है। वैदिक साहित्य में निम्न में से कौन सा नहीं आता है? वैदिक साहित्य का अंग कौन सा नहीं है, ये भी सीधा पूछ देगा। तो ब्राह्मण वैदिक साहित्य का है, आरण्यक भी है, उपनिषद भी है, लेकिन वेदांग नहीं आता है, याद रखना है आपको। तो वैदिक साहित्य में निम्न में से कौन सा नहीं आता है? तो वेदांग नहीं आता है, ब्राह्मण आएगा ही आएगा, आरण्यक भी आएगा, उपनिषद भी आएगा, याद कर लेना इस प्रश्न को, पर वेदांग नहीं आता है। मानव आत्मा का एक शरीर से दूसरे शरीर में गमन किस वैदिक साहित्य का विश्वास है? हर कोई तो नहीं मानता ना इस बात को, लेकिन कौन मानता है? तो ये उपनिषद मानता है। उपनिषद ही मानता है कि आत्मा जो है एक शरीर से दूसरे शरीर में गमन करती है। उपनिषद ही मानता है मोक्ष की बातों को भी, तो इसलिए याद रखना है उपनिषद। भारतीय गणित का उद्गम निम्न में से किसमें पाया जा सकता है? गणित की बात हो गई तो शुल्ब सूत्र याद रखना ही पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि गणित का जो उद्गम है वो शुल्ब सूत्र से ही माना जाता है। इनमें से कौन सा ब्राह्मण आंध्रों के बारे में प्रथम साहित्यिक साक्ष्य देता है? कौन सा ब्राह्मण आंध्रों के बारे में प्रथम साहित्यिक साक्ष्य देता है? तो वह है ऐतरेय ब्राह्मण। कौन सा ब्राह्मण है? ऐतरेय ब्राह्मण, क्योंकि ऋग वैदिक काल के बारे में भी जो जानकारी है वो ऐतरेय ब्राह्मण से ही मिलती है, इसलिए आंध्रों के बारे में भी जो जानकारी है वो यहीं से प्राप्त होती है। वर्ण व्यवस्था जाति व्यवस्था में कब परिणित हो गई? पहले तो वर्ण व्यवस्था चलता था जो कि कर्म पर आधारित था, उसके बाद फिर यह जो वर्ण व्यवस्था है वो जाति व्यवस्था में क्या हो गया, ट्रांसफर हो गया, परिवर्तित हो गया। तो ये कब हुआ ये? तो यह जो घटना है वो उत्तर वैदिक काल की घटना है, ठीक है, कि वर्ण व्यवस्था पहले कर्म पर आधारित होता था लेकिन अब जाति पर आधारित हो गया। कब हुआ ये? तो उत्तर वैदिक काल में हुआ था। देखो ऋग वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था अस्तित्व में आया, उत्तर वैदिक काल के आते आते यह जो वर्ण व्यवस्था है वो जाति व्यवस्था में परिवर्तित हो गई। उपनिषद जिन्हें वेदांत के नाम से भी जाना जाता है, इनकी संख्या कितनी है? तो यहीं पर एक प्रश्न आपको याद रखना है, वेदांत को ही उपनिषद भी कहा जाता है, ठीक है। तो वेदांत की संख्या कितनी मानी जाती है? अगर पूछ देगा तब भी आपको 108 ही बताना है, और वहीं उपनिषद बोल देगा तब भी आपको 108 ही बताना है। तो उपनिषद जिन्हें वेदांत के नाम से भी जाना जाता है, इनकी संख्या कितनी है? 108 है। अथर्ववेद से संबंध ब्राह्मण कौन सा है? अथर्ववेद से संबंधित ब्राह्मण कौन सा है? तो है गोपथ ब्राह्मण। अथर्ववेद में गोपथ, अथर्ववेद में गोपथ। देवासुर संग्राम की कहानी का वर्णन किसमें मिला है? तो देव और असुर इनके बीच में जो लड़ाइयाँ हुई थी इनका भी वर्णन ऐतरेय ब्राह्मण में ही मिलेगा, क्योंकि ऋग्वेद की ये सारी घटना है, है ना, और ऋग्वेद की जानकारी आपकी पूरी की पूरी ऐतरेय ब्राह्मण से मिलती है। ऋग्वेद में सूक्तों की संख्या कितनी है? तो याद रखना है बच्चे, सूक्तियों की जो संख्या है वो 1028 है। ऋग्वेद में 10 मंडल की जानकारी मिलती है, वहीं 1028 सूक्तियों की भी जानकारी मिलती है। वेदांग के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन आते हैं? तो अब देख लो ये दूसरा प्रश्न चेंज हो गया है, लेकिन याद रखना है वेदांग मतलब उपनिषद की बात हो रही है। तो इसके अंतर्गत कौन कौन आते हैं? तो इसके अंतर्गत कल्प आता है, शिक्षा आता है, निरुक्त आता है, व्याकरण आता है, छंद आता है, फिर ज्योतिषी आता है। तो ध्यान रखेंगे सबसे पहले कल्प आएगा, और आखिरी में ज्योतिषी आएगा। तो कल्प का क्या करना पड़ेगा भाई, आपको शिक्षा लेना पड़ेगा। शिक्षा मिलने के बाद निरुक्त करना पड़ेगा। निरुक्त करने के बाद आपको व्याकरण पढ़ना पड़ेगा और व्याकरण में क्या पढ़ना पड़ेगा, छंद पढ़ना पड़ेगा, तभी आप जाकर ज्योतिष बनेंगे। ऐसे ट्रिक बना लो और याद कर लो। तो सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, कल्प कल्प की शिक्षा लेनी पड़ेगी। शिक्षा लोगे तो आप निरुक्त हो जाओगे। निरुक्त होने के बाद आपको व्याकरण पढ़ना पड़ेगा। व्याकरण पढ़ने के बाद व्याकरण में पढ़ोगे क्या, छंद पढ़ना पड़ेगा, तभी आप ज्योतिष बनोगे। ठीक, ऐसे ट्रिक बनाइए और याद रखिए। मनु ने किन नदियों के बीच के क्षेत्र को ब्रह्मवर्त कहा है, प्रश्न पूछा गया है तो याद रखेंगे सरस्वती और द्विजद्वती। ठीक है, सरस्वती और दृषद्वती के बीच का जो क्षेत्र है इसे ब्रह्मवर्त कहा है। किसने, मनु ने कहा है। तो मनु ने सरस्वती और दृश्यवती, सरस्वती और दृश्यवती, ठीक है, दृषद्वती, इसी के बीच के क्षेत्र को मनु ने ब्रह्मवर्त कहा है। संस्कृत भाषा के पहले व्याकरण कौन थे? संस्कृत भाषा के पहले व्याकरण मतलब क्या होता है, जिन्होंने पहले ही संस्कृत का व्याकरण दिया। ठीक है, व्याकरण मतलब व्याकरण को पढ़ने वाला, इसे ही व्याकरण कहा जाता है। तो संस्कृत भाषा के पहले व्याकरण कौन है, तो पाणिनि, आपको याद रखना है, अष्टाध्यायी इनका फेमस है, है ना। तो संस्कृत भाषा के पहले व्याकरण पढ़ने वाले व्याकरणाचार्य या फिर व्याकरण कौन थे, तो संस्कृत भाषा के पहले व्याकरणाचार्य या व्याकरण ये आपके पाणिनि थे। रिंग वैदिक देवता इंद्र के विषय में निम्नलिखित में से कौन सी बात सही नहीं है? तो उसे भोज एवं सोमरस पान प्रिय था, बिल्कुल था भाई। कौन सी सही नहीं है ये बताना है ना आपको। वह पूरों को नष्ट करने वाला था, पूर मतलब जो किले बने होते थे, ये भी सही है, इसीलिए इनको पुरंदर कहा गया है। सर्वाधिक सूक्त उसे संबंधित है, 250 लगभग सूक्तियाँ इन्हीं के समर्पित है। वह ऋत धारक था, ऋतु का धारक, ऋत मतलब मैंने बताया ना ऋतु का धारक नहीं जी, ऋत धारक वरुण देवता को कहा जाता था, तो यही आपका गलत हो जाएगा। मैं कवि हूँ, मेरे पिता भीषण है, मेरी माता अन्न पीसती है। यह अवतरण कहाँ से आया है? यह बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है जो कि ऋग्वेद में बोला गया था। ऋग्वेद में किस लिए बोला गया था? तो यह बताने के लिए बोला गया था वर्ण व्यवस्था को प्रूफ करने के लिए कि कर्म के आधार पर वर्ण व्यवस्था डिसाइड होना चाहिए, न कि जाति के आधार पर। ठीक है, तो इसीलिए याद रखना है, मैं कवि हूँ, मेरे पिता भीष्म हैं और मेरी माता अन्न पीसती है। यह अवतरण ऋग्वेद में लिया गया था वर्ण व्यवस्था को प्रूफ करने के लिए। आगे बात करेंगे दास राजयुद्ध के विजेता सुदास किस जन से संबंधित था? तो ये भरत जन से थे। दस राजयुद्ध मैंने बताया था ना, जो कि परुष्णी नदी के तट पर लड़ा गया था। कौन से राजा थे? तो सुदास, राजा सुदास इनके दस राजाओं के साथ लड़ाई किए थे, इसे इसके दस राजयुद्ध कहा जाता है, जो कि कौन से जन से संबंधित है? जो सुदास है वो भरत जन से संबंधित है। जन मतलब मैंने बताया कबीला, है ना, तो भरत जन से संबंधित है। बोगाज कोई के एक अभिलेख में आहूत आर्य देवता कौन से है? बोगाज कोई, इसमें इंद्र के बारे में वर्णन मिलता है आपके, मित्र का, वरुण का और नासत्य का वर्णन मिलता है। तो बोगाज कोई का जो अभिलेख हमने पढ़ा था, देवी देवताओं के नाम के उल्लेख यहाँ से मिले हैं, इसलिए बोगाज कोई का अभिलेख इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो कौन से देवी देवताओं के नाम मिले हैं? तो मेनली इसमें इंद्र देवता के बारे में पता चला है, मित्र के बारे में पता चला है, वरुण के बारे में पता चला है, नासत्य के बारे में पता चला है। उपनिषद क्या है? उपनिषद जो है हिंदू दर्शन का एक स्रोत है, आपको याद रखना पड़ेगा। प्राचीन भारत के विश्व उत्पत्ति विषयक धारणाओं के अनुसार चार युगों के चक्र का क्रम कौन सा है? चार युग कौन कौन सा है? तो सबसे पहले आपका सतयुग पड़ता है, फिर त्रेता युग पड़ता है, फिर द्वापर युग पड़ेगा और उसके बाद फिर कलयुग पड़ेगा। नहीं याद रहेगा तो ये तो याद रख सकते हो ना कि सबसे पहले सतयुग और सबसे आखिरी में कलयुग। तो सबसे पहले सतयुग आता है, सतयुग के बाद फिर त्रेता युग आएगा, उसके बाद द्वापर युग आएगा, उसके बाद फिर कलयुग आएगा। निम्नलिखित में से कौन सा प्राचीन भारत में शैव संप्रदाय था? शैव संप्रदाय यह मत्त मयूर था। यह प्रश्न यूनिक है, थोड़ा सा याद रखना है आपको। शैव संप्रदाय से संबंधित कौन सा है? तो आजीवक तो आप कर नहीं सकते हैं, है ना। मत्त मयूर, मयमत, ईशान, शिव, गुरुदेव पद्धति। हाँ, इसमें आप कंफ्यूज हो सकते थे क्योंकि शैव संप्रदाय है मतलब शिव शब्द का प्रयोग हो गया तो इसी को कर देते हैं। नहीं भाई, मत्त मयूर आपको याद रखना है। निम्नलिखित में से कौन सा प्राचीन भारत में शैव संप्रदाय था? तो मत्त मयूर जो है वह जो है प्राचीन भारत में शैव संप्रदाय के रूप में जाना जाता है। नयन नार कौन थे? ये शैव धर्म के ही अनुयायी थे जिसको नयन नार कहा जाता था। वैष्णव अनुयायी विष्णु जी के अनुयायी होते थे। नयन नार किसको कहा जाता था? ये शैव धर्म को, शिव जी को मानने वाले को कहा जाता था। भागवत संप्रदाय के विकास में किसका then अत्यधिक था? तो गुप्त का जो विकास का then है यह सबसे अधिक था। तो भागवत संप्रदाय के विकास में किसका then अत्यधिक था? गुप्त का। गुप्त का। भागवत संप्रदाय के विकास में किसका then अधिक था? गुप्तों का। भागवत धर्म के प्रवर्तक कौन थे? ये याद रखना है आपको। भागवत धर्म के जो प्रवर्तक है विष्णु मत कर दीजिएगा, श्री कृष्ण ही आपको करना है। तो भागवत धर्म के प्रवर्तक कौन थे? कृष्ण थे। कौन थे? कृष्ण थे। कौन थे? कृष्ण थे। चलिए, वासुदेव कृष्ण की पूजा सबसे पहले किसने आरंभ की थी? याद रखना है आपको। तो वासुदेव कृष्ण की पूजा सबसे पहले भागवतों ने ही आरंभ की थी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपने क्या देखा, भागवत धर्म के प्रवर्तक कौन थे? कृष्ण थे। तो वासुदेव कृष्ण की पूजा भी सबसे पहले कौन चालू करेगा? भागवत धर्म के ही अनुयायी करेंगे, है ना। तो वासुदेव कृष्ण की पूजा सबसे पहले किसने आरंभ की थी? भागवतों ने की थी। निम्नलिखित में से कौन प्रस्थान त्रयी में सम्मिलित है? प्रस्थान त्रयी में सम्मिलित नहीं है बोल रहा है, तो आपको याद रखना है। भगवत गीता यह प्रस्थान त्रयी का आता है, ब्रह्मसूत्र भी आता है, उपनिषद भी आता है, भागवत नहीं आता है। तो भागवत और भगवत गीता में कंफ्यूज नहीं होंगे। भगवत गीता यह प्रस्थान त्रयी में आता है, ठीक है। वहीं पर आपका ब्रह्मसूत्र भी आता है, उपनिषद भी आता है। क्या नहीं आता? तो भागवत नहीं आता, याद रखना है। तो प्रस्थान त्रयी में क्या शामिल नहीं है? तो भागवत सम्मिलित नहीं है। भगवत गीता है, भागवत नहीं है। भगवत गीता है, भागवत नहीं है। ब्रह्मसूत्र भी है, उपनिषद भी है। चलिए, वह प्राचीन स्थल जहाँ साठ हजार मुनियों की सभा में संपूर्ण महाभारत कथा का वाचन किया गया था वह कौन सा है? ऐसा एक जगह है जहाँ पर लगभग साठ हजार मुनि आपस में मिल करके महाभारत कथा का वाचन किए थे। तो ये कहाँ किए थे? तो ये किए थे नैमिषारण्य में। कहाँ हुआ था यह कथा? नैमिषारण्य में हुआ था। कहाँ हुआ था? नैमिषारण्य में हुआ था। कपिल मुनि द्वारा प्रतिपादित दार्शनिक प्रणाली कौन सी है? तो सांख्य दर्शन। कपिल जी शंख बजाते हैं, ये इसका ट्रिक है भाई, है ना। तो सांख्य दर्शन किसके द्वारा दिया गया? कपिल मुनि के द्वारा दिया गया। नौ न्याय संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? नव्य न्याय संप्रदाय के संस्थापक थे गंगेश उपाध्याय। ये प्रश्न थोड़ा अलग है तो आपको याद रखना पड़ेगा। नव न्याय संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो नव न्याय संप्रदाय के संस्थापक गंगेश उपाध्याय थे। नव न्याय, नया न्याय कौन बनाया भाई? गंगेश उपाध्याय बनाया था, ठीक है, ऐसे याद रख लीजिए। जब तक जीवित रहो सुख से जीवित रहो, चाहे इसके लिए ऋण ही लेना क्यों ना पड़े, क्योंकि शरीर के भस्मीभूत हो जाने पर पुनरागमन नहीं हो सकता। पुनर्जन्म का निश्चित करने वाली यह उक्ति किसके? चार्वाक दर्शन ने यह कहा था कि जब तक जिंदा है आप सुख से रहिए, भले ही कर्जा ले लेकर सुख रहिए, ठीक है।
चलिए, मीमांसा के प्रणेता कौन थे? तो मीमांसा जैमिनी का दिया हुआ है भाई। मीमांसा किसने दिया? जैमिनी ने दिया था। मीमांसा का सिद्धांत किसने दिया? जैमिनी ने दिया था। कर्म का सिद्धांत किसने दिया? तो कर्म का सिद्धांत भी मीमांसा ने ही दिया है। तो दो प्रश्न यहाँ पर से आपका बन जाता है। कर्म का सिद्धांत किससे संबंधित है? तो यह आपके मीमांसा से संबंधित है। वहीं पूछे कि मीमांसा के प्रणेता कौन है? मीमांसा में किसकी बात हुई है? तो मीमांसा में कर्म की बात हुई है कि आप जैसा कर्म करेंगे वैसा आपको फल मिलेगा। ठीक, अब इस मीमांसा के प्रणेता ही कौन है? तो इस मीमांसा के प्रणेता है जैमिनी। कौन है? जैमिनी। और कर्म का सिद्धांत किससे संबंधित है? तो मीमांसा से संबंधित है। चलिए, निम्न में से किस दर्शन का मत है कि वेद शाश्वत है? यह कौन से दर्शन का मत है? तो यह मीमांसा का है। किस दर्शन का मत है कि वेद शाश्वत है? यह मीमांसा मानता है। कर्म को कौन मानता है? इसको भी मीमांसा मानता है। याद रखना है, वेद शाश्वत है, ये कौन मानता है? मीमांसा। कर्म को कौन मानता है? कर्म को भी मीमांसा मानता है। और इसके प्रतिपादक कौन है या प्रतिपादक कौन है? तो वो है आपके जैमिनी। चलिए, निम्नलिखित युग्म में से कौन सा एक भारतीय षड दर्शन का भाग नहीं है? तो देखो भाई, मीमांसा और वेदांत ये तो है, न्याय और वैशेषिक भी है, सांख्य और योग भी है। लोकायत और कापालिक जैसा कोई भी षड दर्शन नहीं है। निम्नलिखित में से षड दर्शन मतलब छठो दर्शन होता ही है, है ना, लेकिन उसका हिस्सा लोकायत और कापालिक नहीं है, क्योंकि एक तो मीमांसा हो गया, एक वेदांत हो गया, एक न्याय हो गया, एक वैशेषिक हो गया, एक सांख्य हो गया और एक योग हो गया। लोकायत और कापालिक नहीं आता है। निम्नलिखित में से अद्वैत वेदांत के अनुसार किसके द्वारा मुक्ति प्राप्त की जा सकती? अद्वैत वेदांत आ गए हम, है ना, तो अद्वैत वेदांत के अनुसार किसके द्वारा मुक्ति प्राप्त हो सकती है? तो सिर्फ ज्ञान, सिर्फ ज्ञान के द्वारा ही आप मुक्ति प्राप्त कर सकते हैं। इस प्रकार से यहाँ पर से हमारे सारे जो प्रश्न हैं वो कंप्लीट हो जाते हैं। ठीक है, फिर से देखो ये प्रश्न रिपीट हो रहा है। कहने का मतलब ये है कि वैदिक काल से 103 प्रश्न हमने लगभग कर लिया और सारे के सारे क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। बिल्कुल वीडियो में आप लास्ट तक बने रहें, वीडियो को जरूर देखें। अगर क्वेश्चन का लेवल समझ आए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। मैं गारंटी देती हूँ कि इस चैप्टर से इसके बाद एक भी प्रश्न एक्स्ट्रा नहीं आ सकता है। ठीक है, चलिए मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you, thank you so much.